Hello everyone, welcome back to my channel cookdifferentwithme. Friends, आज मैं एक डेजर्ट की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जिसे हम सीताफल यानी पेठे से बनाएंगे, जिसे pumpkin भी कहते हैं, जो बहुत ही डिलीशियस बनती है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हमारी रेसिपी। फ्रेंड्स, ये मैंने 500 ग्राम पेठा ले लिया है। इसे मैंने इस तरीके से छीलकर और बीच का पार्ट हटाकर इसे ग्रेटर से इस तरीके से ग्रेट कर लिया है। इस तरीके से ग्रेट करके चलिए हम गैस की तरफ बढ़ते हैं। एक फ्राइंग पैन लेंगे, उसमें ये देसी घी, आप कोई भी घी ले सकते हैं या ऑयल में बना सकते हैं। यहाँ मैंने एक बड़ा चम्मच घी लिया है, ये देसी घी है, घर का निकाला हुआ। आप कोई भी घी ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। फ्रेंड्स, ये रेसिपी मेरे कहने पर आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। ये super tasty super delicious recipe है। बहुत से लोग होते हैं जिन्हें पेठे की सब्ज़ी पसंद नहीं होती, वो इस तरीके से एक बार पेठे की सब्ज़ी का डेजर्ट बना कर ले, उनको बहुत पसंद आएगी। फ्रेंड्स, पेठा बहुत सारी न्यूट्रिशंस वैल्यू से भरा हुआ है। इसमें vitamin C, B six, calcium, iron और भी बहुत सारी चीज़ें मौजूद होती है जो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करती हैं। बच्चों को हमें सीताफल ज़रूर खिलाना चाहिए। बच्चे अक्सर खाते नहीं हैं, उन्हें इस तरीके से डेजर्ट के रूप में बना कर देंगे। आप इसे सीताफल की खीर भी कह सकते हैं, ये बहुत पसंद आएगी। फ्रेंड, आप इसे व्रत के टाइम में जब हम लोग फास्ट में होते हैं उस टाइम हम इसे बनाकर खा सकते हैं। इसे मैंने पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढक के रख दिया है। आफ्टर फाइव मिनट से देखिए सीताफल हमारा कैसे अच्छे से मैश हो गया है, एकदम अच्छी तरीके से गल गया है। आप चाहे तो इसे अपने छोटे बच्चों को जो सिक्स मंथ के हैं अभी जिन्होंने खाना स्टार्ट किया हो उन्हें भी दे सकते हैं। आप उनके लिए इसे प्योरी की तरह बना सकते हैं, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। फ्रेंड्स, पेठा हमारे आँखों के लिए, हड्डियों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। पाँच से सात मिनट हम इसे इसी तरीके से गैस पर ही लो फ्लेम पर इसे चलाते हुए गाढ़ा कर लेंगे। जब ये गाढ़ा हो जाएगी उसके बाद हम इसके अंदर चीनी ऐड कर लेंगे। फ्रेंड्स, देखिए कलर कितना सुंदर लग रहा है, कितने अच्छी तरीके से ये पककर तैयार हुआ है। इसके अंदर मैंने आधी छोटी चम्मच हरी इलायची का पाउडर डाल दिया है। अगर आप इसे वेट लॉस के लिए बना रहे हैं तो इसमें चीनी की जगह गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं या हनी का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, जब ये इस तरीके से हो जाए, इतनी गाढ़ी हो जाए, इस स्टेज पर हम इसके अंदर चीनी ऐड करेंगे। शिवरात्रि आने वाली है, आप उस टाइम इसे फलाहार में बना सकते हैं। ये बहुत ही जल्दी और क्विक बन के रेडी हो जाती है और सुपर टेस्टी और डिलीशियस तो है ही। कलर देख रहे हैं आप कितना अच्छा कलर आया है इसका, देखते ही ऐसा लग रहा है कि कितना टेस्टी, कितना डिलीशियस बना हुआ है ये।
आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। स्वीटनर आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी डालने के बाद ये फिर से थोड़ा पतला हो जाएगा। आप इसे खीर कहिए, हलवा कहिए, आप जो भी नाम दे, बट ये बहुत ही डिलीशियस बन के तैयार होती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप बनाएंगे, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। घर में गेस्ट आते हैं, बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। फ्रेंड, मैक्सिमम पाँच से दस मिनट बहुत ज़्यादा है इसके लिए, बहुत जल्दी बन जाती है ये। ये देखिए, जैसे ही हमने चीनी डाला उसके बाद इसके फिर से थोड़ा पतला हो गया है। पाँच से सात मिनट हम इसे इसी तरीके से चलाते हुए फिर से गाढ़ा कर लेंगे। ये देखिए, जैसे ही ये थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी, इस तरीके से कंसिस्टेंसी इसकी आ जाएगी। तो इसके बाद हम इसमें अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिया है। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। अगर आप नहीं डालना चाहते तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप एक बार बनाएंगे तो आपका बार बार बनाने का मन करेगा। ये इतनी सुपर टेस्टी डिलीशियस रेसिपी बनती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इसकी प्लेटिंग। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना हमारी रेसिपी, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। ये आपके घर में सबको पसंद आने वाली है, मस्ट ट्राई रेसिपी है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.